भाजपा प्रत्याशी ज्योति मिर्धा के समर्थन में जनसभा को संबोधित किया। आपको बता दें कि डिप्टी सीएम दोपहर बाद मकराना में पूर्व विधायक रूपाराम मुरावतिया के निवास स्थान पर सबसे पहले पहुंची। इसके बाद गच्छीपुरा में आयोजित सभा स्थल के लिए वहां से रवाना हुई। रास्ते में स्थित खुर्दा माता के मंदिर में पहुंचकर माता जी के दर्शन किए, जिसके बाद गच्छीपुरा में सभा स्थल पर पहुंची, जहां पर नागौर लोकसभा क्षेत्र में भाजपा प्रत्याशी ज्योति मिर्धा के समर्थन में जनसभा को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने सभा को संबोधित करते हुए कहा कि केंद्र में मोदी सरकार ने खूब विकास व राष्ट्रहित के काम किए हैं और अब राजस्थान में भी भाजपा की सरकार बनी है, जिससे अब डबल इंजन की सरकार प्रदेश में नए नए आयाम स्थापित कर रही है। इस दौरान उन्होंने डबल इंजन की सरकार की अनेक उपलब्धियों का बखान किया। साथ ही उन्होंने कहा कि कांग्रेस से शासन में खूब भ्रष्टाचार हुए थे। इसी दौरान इसी प्रकार उन्होंने मीडिया से मुखातिब होते हुए कहा कि राजस्थान में 25 के 25 सीटें बीजेपी के खाते में ही जाएंगी। मोदी जी ने राष्ट्रीय हित के लिए कार्य किया है, जिसकी बदौलत तीसरी बार मोदी सरकार 400 पार के लक्ष्य के साथ बनेगी। सभा में डिप्टी सीएम दिया कुमारी का माला पहनाकर अभिनंदन भी किया गया।